Hello everyone, welcome to my channel. तो जैसे कि हम लोग ने लास्ट पार्ट में देखा था, हान जो रहता है बेबी युवान को घर ड्रॉप करवा देता है और ख़ुद वो युवान की हेल्प के लिए रुक जाता है। तो आगे का पार्ट शुरू करते हैं। हमें दिख हमें दिखाया जाता है कि युवान जो गार्डन है उसको साफ़ करता रहता है और हान उसको देखता है कि ये कितना क्लीनेस्ट पर्सन है और ये क्या कर रहा है, मतलब ये इस तरह के साफ़ कर रहा है और वो उसकी हेल्प के लिए चला जाता है। जहाँ पर युवान उसको बोलता है कि it's okay, तुम इसे मत करो, मैं इसे कर दूँगा, तुम्हारे कपड़े कितने एक्सपेंसिव हैं, तुम ऐसा काम मत करो। पर हान उसको गुस्से में देखता है, जिससे युवान डर के बोलता है ठीक है ठीक है, तुमको जो साफ़ करना है साफ़ करो, मुझे ऐसे मत देखो। और वो सभी जितने भी बहुत बड़ा एरिया रहता है वो उस सबको साफ़ कर लेता है, क्योंकि हान बहुत गुस्से में रहता है तो युवान की हिम्मत ही नहीं रहती है उसको पूछने के लिए भी उसको हेल्प करते हैं और बाकी जो टीचर्स रहते हैं उसकी भी हेल्प कर लिए हान चला जाता है। और उसके बाद जैसे ही सब काम ख़त्म हो जाता है, सारे टीचर्स अपने अपने घर के लिए निकल जाते हैं और वो उसके जो प्रिंसिपल है यानी कि हमारे युवान, वो सबको बाय बोल देता है। यहाँ पर युवान मन में सोचता है ये कितना ऑकवर्ड है ना कि किसी को स्माइल करो, और वो सबको बाय बोलता रहता है और हान सिर्फ उसी को देखता रहता है। और फिर युवान हान के फेस को रब करते बोलता है कि देखा तुम कितने स्वेटी हो गए हो और तुम कितने डर्ट भी हो गए हो, मैंने तुमसे कहा था ना ये काम तुम्हारे लिए नहीं है, और देखो तुम्हारी हालत कैसी हो गई है। हान यहाँ पास कहता है कि it's okay, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मुझे तुम्हारी हेल्प जो करना था। युवान कहता है देखो तुम्हारे कपड़े कितने एक्सपेंसिव हैं और मेरे कपड़े कितने चीप हैं, तो मैं ये सब काम कर सकता था। और यहाँ पास हान बहुत गुस्से में देखता रहता है कि ये सब कह क्या रहा है। तो युवान उसे खुश करने के लिए एकदम बोलता है तो ठीक है, क्या तुम शावर के लिए रेडी हो? आई I mean mean, मैं तुम्हारे लिए कुछ कपड़े प्रिपेयर कर देता हूँ। और फिर जो अपने कपड़े रहते हैं जो अपने ऑफिस में रखा रहता है उसको देने के लिए चला जाता है और बताता रहता है कि ठीक है मेरे पास अंडरवियर नहीं है, क्या तुम एडजस्ट कर सकते हो ना? वैसे भी मेरे कपड़े तुम पे फिट होंगे कि नहीं मुझे समझ ही नहीं आ रहा है, मुझे लगता है ना तुम पे कपड़े होंगे ही नहीं, फिर भी मैं कुछ ऐसा ढूंढता हूँ जो मेरे में लूज़ होता हूँ ताकि वो तुम पे थोड़ा सा फिट हो सके। यहाँ पर हान बोलता है ये तुम बातें क्या कर रहे हो, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है। और युवान उसके पास कपड़े ले जाके बोलता है ओहो तुम समझते क्यों नहीं हो, देखो इतनी रात हो चुकी है, यदि तुम यहाँ रुकोगे तो तुम्हारा सीक्रेट डिस्कवर हो जाएगा ना। हान कहता है तो क्या हुआ, मैं रात नहीं रुक सकता क्या, और किस बात की बात कर रहे हो तुम। युवान वहाँ से भगते बोलता है मुझे कुछ पड़ी वड़ी नहीं है, यदि तुम्हारा कोई एडवांटेज कोई ले रहा है तो मुझे क्या, वैसे भी टीचर सब तुम पे मरते ही हैं। और वो शावर लेने चला जाता है। जहाँ पर वो शावर लेता रहता है तभी उसके फ़ोन पे फ़ोन आता रहता है और हान पूछता है तुम्हारा फ़ोन आ रहा है। युवान कहता है is okay, कोई बात नहीं, वैसे भी मैं शावर ले रहा हूँ, उसके बाद आके रिसीव कर लूँगा। फिर भी <laughs> हान ज़बरदस्ती वॉशरूम में घुस जाता, बोलता है तुम्हारा फ़ोन कितनी देर से बज रहा है, मैं मैं ऐसे बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर सकता हूँ। और वो आ जाता युवान कहता है तुम कितने शेमलेस हो गए हो, पहले तो तुम इतने शेमलेस नहीं थे, अब तुम्हें हो क्या गया है। और वो बोलता है ठीक है अब तुम आ ही गए तो मुझे फ़ोन दे दो। और उसको फ़ोन देने के बजाय हान उसको टीज़ करने लग जाता है, बोलता है अम, वैसे ये तो डिस्कनेक्ट हो गया, क्या मैं उसे दोबारा कॉल करूँ? युवान कहते हैं ठीक है जल्दी करो, मुझे शावर लेना है। हान कहता है आ, मुझे लगता है तुम्हें पहले ना शावर ही ले लेना चाहिए, वरना तुम्हें ठंडी लग जाएगी और तुम्हें कुछ हो गया तो। युवान यहाँ पर मुँह बनाते मन में सोचता है यदि इसे फ़ोन देना ही नहीं था तो ये आया ही क्यों, डायरेक्टली बोल देता बाद में बात कर लेना। और फिर वो डोर को क्लोज़ करने लग जाता है, जहाँ पर हान उसको ब्लॉक कर देता है अपने हाथ से। और युवान गुस्से में कहता है तुम कितने शेमलेस हो गए हो, तुम्हें समझ आ रहा है मैं शावर ले रहा हूँ। हान कहता है तो हाँ मैंने कब मना किया तुम शावर मतलब, मुझे लगता है कि हमें पानी बचाना चाहिए, तो मैं सोच रहा हूँ कि हम दोनों साथ में शावर ले लें। युवान कहता है बिल्कुल नहीं, मैं इसके ख़िलाफ़ हूँ, मैं ऐसा कुछ नहीं कर सकता हूँ। तो यहाँ पर हान कहता है रियली तुम इसके लिए प्रोटेस्ट करोगे मुझसे, क्यों, तुम्हारा बॉयफ्रेंड इतना भी हक नहीं है क्या? और फिर ऑब्वियसली वो हान इंटर कर जाता है वॉशरूम में और उसे बहुत ही सॉफ्टली किस करने लग जाता है और वो दोनों वहीं पास ही इंटीमेट हो जाते हैं। और फिर कुछ घंटे बाद दिखाया जाता है कि युवान की हालत बहुत ही ख़राब हो जा रहती है और हान उसको कैरी करके लेके आता है। और हान ना जब उसको कैरी करके लेके आता रहता है तो युवान बस उसके चेस्ट को देखता रहता है और उसके चेस्ट को स्विच करने लग जाता है। हान कहता है कि ये तुम क्या कर रहे हो, तुम्हें समझ भी आ रहा है? युवान हंसते हुए बोलता है इट्स ओके, मैं ऐसा बिल्कुल काम नहीं करूँगा। और हान बोलता है ठीक है, तुम्हें इसके लिए मुझे रिवॉर्ड देना पड़ेगा। और बोलता है कि तुम मुझे किस करो अभी। युवान अपना मुंह बनाते बोलता है हम्म हम्म बिल्कुल नहीं, तुमने अभी अभी जो किया था ना, अपना ब्रश भी नहीं किया था और तुमने जो की निकला था मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया। हान कहता है रियली, पर मुझे लगा वो तो तुम्हारा है इसलिए मैंने किया। युवान कहता है ठीक है, पर इससे पहले कि तुम ब्रश करके आओ तभी मैं तुम्हें किस करूँगा। हान कहता है कि ठीक है मैं भी ब्रश करके आता हूँ। और थोड़ी देर बाद हान ब्रश करके आ जाता है और युवान बहुत खुश होकर बोलता है तो फाइनली तुमने ब्रश कर लिया ना। हम्म, और वो उसे किस करने के लिए अपना मुंह पाउंड जैसे बनाता रहता है, तभी हान उसे किस बैक कर देता है। और युवान कहता है ओ गॉड तुम कितने क्यूट हो, मतलब हर बार तुम क्यूट बनते क्यों हो ऐसे। और बोलते हैं मुझे लिप्स पे किस करो, लिप पे। हान कहता है कि इट्स ओके, ये बहुत अनोइंग है, मैं और कुछ नहीं कर सकता हूँ। युवान बहुत गुस्सा हो जाता है, बोलता है रियली मैं अनोइंग हूँ तुम्हारे लिए। और अपने पैर को उसके पैर पे मारते हुए बोलता है हम्म ठीक है फिर। और अपने पैर को उसके थाई पे ले जाते हुए प्रेस करता रहता है क्योंकि वो बहुत नॉटी हरकतें करता रहता है। हान उसके पैर को होल्ड करता है और टाइट पकड़ लेता है, जिससे युवान को पेन होने लग जाता है। बोलता है कि ओ नो तुम ये क्या कर रहे हो, मुझे बहुत पेन हो रहा है, हटाओ अपने हाथ को यहाँ से। अच्छा तो ये स्टार्ट किसने किया था, हान कहता है। युवान कहता है हम्म ठीक है, मैं अब ऐसे हरकत बिल्कुल नहीं करूँगा। तभी हान उसे अपने आर्म में होल्ड करके अपने पास ले आता है और अपने थाइस में मतलब लैब में बैठा लेता है, बोलता है पर मुझे तो तुमसे हक करना है ना, मुझे तुम्हारा हक चाहिए। और युवान उसे हक कर लेता है, बोलता है कि तुम तो अभी भी मेरे बेबी हो जैसे पहले थे, तुम्हें पता है मैं तुम्हें कितना मिस कर रहा था। और वो उसे बोलता है रियली, और वो मन में सोचता है तुम लिटिल फॉक्स हो जो डे बाय डे बहुत ही ग्रीडी और लालची होते जा रहा है। हम्म। यहाँ पर हान कहता है you are my baby. Yuan बहुत ही खुश हो जाता है और बोलता है प्लीज़ तुमने जो कहा था ना टीचर यू, उसे फिर से कहो, मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। और यहाँ पर हान उसे फिर से बेबी कहता है। तो आज का ये पार्ट यही ख़त्म होता है। I hope you like this video. Thank you for watching.